AbhyaNand दूसरे समाज के लिए भी, चूंकि ब्राह्मण चेतना ने पहल की है।
आपने तो अपने ही प्रश्न में कहा कि मैंने कहा है कि जो भी समाज आएगा, आप अगर इसको गौर से देखेंगे ना, थोड़ी सी गहराई में जाएंगे, ये Super thirty सॉफ्टवेयर है, एक कॉन्सेप्ट है। कोई भी समाज चाहे एक व्यवस्था करे, जैसे ब्रह्मजन ने एक व्यवस्था की, एक बिल्डिंग लिया, टीचर्स अपॉइंट किए, एक व्यवस्था बनाई, दौड़ करके पैसा एकत्रित किया, अपना रिटर्न्स जो फाइल करना है ट्रस्ट बना के या फाउंडेशन बना के, जैसे भी हो, तो वो एक हार्डवेयर है। ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर रहेगा Super thirty, और उसको एक हार्डवेयर बना करके आप चलाना चाहिए तो फर्स्ट क्लास चलेगा और कोई भी चला सकता है। तो ये सॉफ्टवेयर मेरा कोई एक्सक्लूसिव राइट उस सॉफ्टवेयर पर नहीं है, मैंने इसका कोई कॉपीराइट नहीं लिया है और कोई ले भी नहीं सकता है, क्योंकि ये समाज का प्रयास है, समाज के लिए है, इसका कॉपीराइट नहीं हो सकता है। अगर इसका हम कॉपीराइट बना लें तो जो मैंने अभी आपको अपने संबोधन में कहा, परिग्रह तो नहीं होगा। फिर I will be arrogating to myself things which I think is my personal right. It is not a personal right. आपका पर्सनल प्रॉपर्टी है भी नहीं, वो वो दूसरों के लिए है। आप उसको दें और उसका लाभ होगा, जो भी उठाना चाहें। आप कोई भी प्रोजेक्ट करेंगे तो कठिनाई होगी। ये इसलिए नहीं कि बुद्धि और संसाधन, बुद्धि भी एक संसाधन ही है, तो इस दोनों को जब आप लाएंगे तो उसका वो एक प्रोजेक्ट होगा, चलने लगेगी गाड़ी तो मैनेजमेंट होगा। जैसे अभी हमने सिमिली दिया आपको हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर का, तो ऑपरेटिंग सिस्टम अगर बहुत दिन चलाइएगा तो थोड़ा वायरस आ जाता है उसमें, वायरस को क्लीन करना पड़ता है। वही है, आप ऐसा कोई प्रयास नहीं है जो निर्बाध गति से चलता रहता है, तो प्रॉब्लम तो आएगा ही, और ये प्रॉब्लम प्रॉब्लम टू प्रॉब्लम उसका सोल्यूशन वेरी करता है, बट अनसरमाउंटेबल प्रॉब्लम नहीं आता है। नीयत साफ होनी चाहिए। नीयत में साफ जब हम कहते हैं तो जो शब्द बार बार मैं कह रहा हूँ, परिग्रह, जो प्रॉपर्टी आपका है वो हंड्रेड परसेंट आपका नहीं है, वो दूसरों के लिए भी है। आप उसको ट्रस्ट के रूप में रख रहे हैं to be given back to society. ये जिस दिन नीयत आपकी इस लेवल पर है तब तक चलता रहेगा। जिस दिन नीयत हो जाएगी कि नहीं गिविंग बैक नहीं, हमको टेकिंग इन करना है, तो प्रॉब्लम बहुत बढ़ जाएगा और वो इंट्रैक्टेबल डिजीज़ हो जाता है।
सर, आपका ये जो संस्था है, ये टेस्ट आयोजन करवाएंगे, सिर्फ पटना में करवाएंगे या पूरे बिहार में करवाएंगे?
लिस्ट हमने दिया है उसका, वो नेट पे है। पूरे बिहार में तो नहीं हो पाया है, लेकिन मुझे जहाँ तक जानकारी है दस बारह जगहों पर तो है, लेकिन अगले साल से हम लोग फिर और इसको बढ़ाएंगे।
पटना में तो अकेले नहीं है, कई जगहों पर है। जैसे मैं जहाँ तक मुझे याद है मुजफ्फरपुर में है, छपरा में है, north I mean Kosi range में है, इधर आरा बक्सर के तरफ भी शायद है, बट वो लिस्ट लिखा हुआ है, नेट पे है पूरा।
प्रतिभा को खोजने के लिए आपके
फिजिक्स और केमिस्ट्री नहीं पूछते हैं हम, लॉजिक का क्वेश्चन पूछते हैं और मैथ्स का ऐसा क्वेश्चन जो थियरम बेस्ड नहीं होता है, मतलब टिपिकल क्वेश्चन इलेवेंथ के या टेंथ के नहीं पूछते हैं। शार्प माइंड रहे, I Q उनका शार्प रहे। इंग्लिश में मैं कहूँगा I am not interested in what he knows, I am interested in his capacity to know. ये अंग्रेज़ी में मेरा फ्रेज़ है। और वो टेस्ट करके थोड़ा इंटरेक्शन कर लेते हैं, सामने रख के क्वेश्चन को तुरंत इधर उधर चेंज किए, देखते हैं कि वो कैसे अप्रोच करता है। उसके आंसर में हमारा बहुत इंटरेस्ट नहीं है, कैसे अप्रोच करता है उसमें इंटरेस्ट रहता है।
एक अवधारणा है कि फंडामेंटल की जानकारी होनी चाहिए तब आई I T कर सकता है, लेकिन आप तो बिल्कुल एक प्रतिभा को ला रहे हैं और उसको फंडामेंटल बता करके फिर उसको उस लायक बना रहे हैं। इसमें ये क्या लगता है कि ये व्यवहारिक कठिनाई नहीं आती और जो है उनको?
कुछ नहीं, आपको हम अनेकों Students मिलवा देंगे जो I I T से करके निकल गए हमारे पढ़ाए हुए। उनको आज भी हैरत होता है कि सर हमने आपके एक भी क्वेश्चन का जवाब नहीं दिया और फिर भी आपने हमको रख लिया था। तो उनको समझ में नहीं आया कि हमको रखा क्यों, वो I I T भी चले गए। आज भी उनको नहीं समझ में आता है कि सर हमको रख आप कैसे लिया। हमने कहा कि जब मेरे उम्र के हो जाओगे तो तुमको समझ में आ जाएगा कि हम यहाँ। I have the capacity to get into the mind of an individual and understand how his mind is working. ये हमको कैपेसिटी है। आप उस एलेवेंथ के बच्चों से हम बात करें, नाइन टेंथ के बच्चों से, उसके दिमाग।
सर आनंद कुमार की फिल्म आई थी Super Thirty, उसके बाद।
पृष्ठभूमि आपने देखी, समाज का ये जो अंग है जिसको नाम दिया गया ब्रह्मजन, इसने ये निर्णय लिया सामाजिक रूप से कि हम अपने समाज में जो गरीब हैं, जिनमें टैलेंट है पढ़ने का, खास करके विज्ञान, और जो टारगेट कर रहे हैं इंजीनियरिंग या मेडिकल, जिससे उनके जीवन में बदलाव आएगा, उनकी मदद इसी समाज के वो लोग करेंगे जिनके पास सामर्थ्य है। सामर्थ्य में दोनों ही चीज़ें आती हैं, या तो उनके पास अर्थ है या उनके पास वो क्षमता है मानसिक, खास करके साइंस के विषय में। वो भी अगर मदद करना चाहें तो आके करें।
ये प्रयास प्योरली सामाजिक है। इसमें मैं बहुत क्लियर कर दूं कि सरकार का कोई योगदान नहीं है इसमें, और सिर्फ समाज का एक अंग है ब्रह्मजन, उसने अपने लिए किया है इसको कि वो अपने सामर्थ्य को संग्रहित करेंगे और अपने ही समाज के वैसे लोगों को जो इस प्रयास से लाभान्वित होंगे, जो अदरवाइज़ नहीं होते, नहीं हो पाते और जनरेशन्स निकल जाता उनका, उनकी मदद करके वो उनको आगे बढ़ाएंगे। ये एक प्रयास है। और मैं आपको ये भी बताऊं, जो आगे की बात सोची जा रही है वो यहीं ख़त्म होने वाली नहीं है, ये कई और दिशाओं में इसका प्रयास होगा। सबसे पहले Super Thirty के माध्यम से इसको चलाने की बात की गई, क्योंकि यह प्रयास Super Thirty का अब बहुत पुराना हो चुका है, करीब ऑलमोस्ट ट्वेंटी इयर्स अब होने जा रहा है। तो इस पे इसको लोगों ने चलाया है, देखा है, समझा है, खास करके मैंने तो ज़रूर देखा है और समझा है। लेकिन इसका ये अर्थ नहीं है कि दूसरे क्षेत्र में नहीं हो सकता है। ये कई और क्षेत्र हैं, विधाओं की कोई कमी नहीं है, उन सबों में ये प्रयास किया जाएगा, उस तरह के लोगों को निकाला जाएगा जो उस विधा में अच्छे होंगे, वो इस समाज के लोगों की मदद करें और उसके बाद फिर गाड़ी आगे बढ़ेगी। ये प्रयास मैं आपको बताऊं अपनी तरफ से, जब मैंने स्टार्ट किया था ये Super Thirty का कॉन्सेप्ट, तो आइडिया यही था कि क्या गरीब बच्चों को समाज के ही जो लोग सक्षम हैं वो मदद कर सकते हैं, सरकार की कितनी आवश्यकता होगी, सरकार के बिना मदद के भी समाज आगे बढ़ सकता है कि नहीं। ये सब कई प्रश्न थे जो मन में कौंधते रहते थे। और जब आगे बढ़ी गाड़ी और कई मुकामों से होते हुए बढ़ती गई, कुछ अच्छी बातें आई, कुछ इश्यूज़ भी रेज़ हुए। अच्छा रहता है कि किसी भी विषय की जानकारी जब हो तो उसमें डिस्प्यूट्स भी रेज़ हों और प्रोग्रेस भी हो, बिना डिस्प्यूट के प्रोग्रेस होता भी नहीं है। तो जो शब्द मुझे ऐसा लगा कि गांधीयन फिलॉसफी में अहिंसा की बात हम लोग सुनते हैं, करते हैं, सब लोग करीब करीब जानते हैं। एक शब्द वहाँ था परिग्रह।
और परिग्रह जो शब्द था इसका उन्होंने उपयोग किया, इंग्लिश में ट्रस्टीशिप बोलते हैं। तो ट्रस्टीशिप का कॉन्सेप्ट लाया ज़रूर गया गांधी जी के द्वारा उनके फिलॉसफी में, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि बहुत उसका प्रयोग नहीं हो सका था। इसको Super Thirty को जब मैंने देखा इवॉल्व होते हुए, तो मुझे ऐसा लगा कि शायद ये भी एक परिग्रह ही है, जो जिनके पास सामर्थ्य है, अर्थ है, दिमाग है, वो अगर उसका इस्तेमाल उनके लिए करें जिनके पास इसकी किसी एक चीज़ की कमी है, अर्थ की कमी ज़्यादातर, तो ये परिग्रह वाली बात होगी। एक समुदाय में इसको लोग करते हैं, पूरे विश्व भर में एक अपने इनकम से एक पार्ट निकाल करके रखते हैं और उससे वो मदद करते हैं उनको आ, जिनको आवश्यकता होती है। तो ये कॉन्सेप्ट्स डेवलप्ड होता रहा है, इवॉल्व किया है। आ, मुझे तो ऐसा लगा कि हमारे समाज में बहुत ज़्यादा इसको इवॉल्व नहीं होने दिया गया है। संभवतः ये समाज के थ्रू नहीं किया गया, ये स्टेट के थ्रू किया गया, not through society but through state. उसमें कमियां आई, दिखती हैं कमियां। तो ये एक प्रयोग है कि अगर स्टेट अपना जो रोल है वो प्ले करे, समाज अपना रोल प्ले करे परिग्रह में, ट्रस्टीशिप में, और देखें इससे कुछ फ़ायदा होता है या नहीं। मूल रूप से एक प्रयोग ही होगा और तीन चार वर्षों में पता चलेगा कि इस प्रयोग यह प्रयोग सार्थक हुआ, निरर्थक हो गया, फिर चेंजेस होंगे, इवॉल्व करेगा। तो मैंने आपको अपने कॉन्सेप्ट के बारे में बताया कि ये कॉन्सेप्ट मेरा है और समाज जो है बहुजन I mean ब्रह्मजन समाज, इसने हमको अप्रोच किया कि आप मदद करेंगे। तो मेरे आ, मैं तो ओपन था कि कोई भी समाज अगर आए और कहे, जैसे दो हज़ार आठ में माइनॉरिटी कम्युनिटी ने अप्रोच किया था, तो उन लोगों ने किया और वो आज मैं आपको बताऊं ऑलमोस्ट इंडिपेंडेंट हो गए हैं। उन उनकी गाड़ी बहुत तेज़ी से बढ़ने लगी है। मेरी इच्छा होगी कि जितने समाज हैं सब लोग अपने अपने समाज के लिए अगर करने लगें तो सरकार पर उतना लोड भी नहीं पड़ेगा, थोड़ा कम हो जाएगा। धन्यवाद।